हालो फ्रेंड्स वल्कम बैक टू माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर बुनाई लिखे आई हूँ देखिए बनाने में बहुत जादा इसी है और देखिए देखने में कितनी जादा ब्यूटिफुल लग रहे है और फ्रेंड्स से इस बनाना शुरू करते हैं देखिए फ्रेंड्स यह राइट साइड से स्टार्ट होगा आपका देखिए सबसे पहले आपको यह देखिए एक एजिस्टिच बुनेगे और एक आपको सिधा बुनना है कि उसके बाद यह आपकी थोर्ड वाली नंबर पर यह आपकी सेकर नंब यह फिर देखिए ऐसे डालेंगे दो ऐसे डालेंगे तीन फिर डालेंगे चार यह देखिए इस तरीके से पाँच यह देखिए छे साथ आठ देखिए फिरेंगे अब यह आठ फंदों को आपको अपकी राइट वाली सलाई में ऐसे करना है एक साथ लेना है आठ का आपको एक करना है कि इस तरीके से कि बैक साइड को एसे एसे करके यह देखिए इस तरीके से फंदों कि एक करना है यह कि एसे निकालेंगे और यह देखिए इस तरीकी कह बनके रैड़ी हो गया ऊसके बाद आपको बीच में तीन का ग्हाइब रखना मैं यह देखegt एक और दो तीन निन पीनेंगे फिर यह चौथे नमबर फिर आपको निकालना इसको पहले सिधा करेंगे यह से देखिए सिधा करेंगे उसके बाद देखिए एक बंदा फिर यह दो फिर यह तीर चार पांच है फ्रेंड्स यह आपको थोड़े डीले डालने करने हैं छहाइए साथ 288 गृट पन पहले देखिए आट होगा उसके बाद यह 8 फंदों को एक करना है 4 5 6 7 8 और यह एक जिसके ऊपर यह था ठीक है यह नौ फंदे हैं पूरे मिलाँके इस तरीखे से बेक साइट को इसके बाद आपको इसको इस तरीख से फंदा डालके एक करना यह दिखिए इस तरीखे से फिर आपके तीन फंदों का गयाप है देखिए 3 सिद्धे बुन लेंगे एक, दो, तीन, फिर इसे हम सिदा कर लेंगे ऐसे, फिर इसमें आठ फंदे बनाने, देखे एक, यह निकालेंगे, जैसे हम नॉर्मल सिदा बुनते हैं, फिर देखे इसके उपर, इसी के अंदर से हमको, दो, इसे डालेंगे, इसी के अंदर से हमें, तीसरा, यह देखे, चार पांच छे साथ यह आठ आठ हो गए यह देखे हाठों को आपको फिर इस तरीके से सबको एक साथ लेके यह देखे इस तरीके से इनको बैक साइड को आपको ऐसे उसके बाद यहाँ से फंदा रालना है ऐसे उसके बाद यह फंदा ऐसे निकालेंगे यह देखे इस तरीके का हो गया फिर तीन का गयाप है फिर देखे तीन सिदे बुनेंगे एक दो तीन सिदे बुनेंगे फिर ये देखिए इस फंदे को आपको ऐसे सीधा करना है पहले है ये देखिए ऐसे सीधा करेंगे फिर ये देखिए एक दो तीन चार पाँच चे साथ और ये आठ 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 फंदे होगे अब ये आठ का आपको ऐसे उठा के एक करना है ये देखिए इस तरीखे देखिए ये आठ फंद होगा है अब इनको बैक साइड को आपको ऐसे लेके ये देखिए ये फंद आपको ऐसे डालना है उसके बाद आपको ये करना है ये देखिए ये हो गया फिर आपको तीन का ग अधिन कि आपको फिर ये लास में ए ऐडिस टिश आगिया देके इस तरीके से बूनाई आपके बनके रड़ी हो गया यह दिखे आपको क्या करना आ पैक साइड में इसमें कोई बुनाई नहीं है बैक साइड आपको पूरा उल्टी बुनने है इस तरीके से कि देकि फ्रेंड्स आप हमारी फॉर्ण्ट साइड आगे देखिए दो रोस का ये रिपीट पैटन है आप को डो रोस इसमें प्लैन बूनानी है प्लैन का मिन्की रेट साइड सबको सिधा बूतना और ़ेव्ट साइड से उल्था बूना है यह दिखिए राइट साइड साब ऐसे सीधा से दब होनेंगे पूरी रोह आपको ऐसे रिपीट करनी है यह दिखिए फ्रेंट्स राइट साइड कमपीट हो गई आप लाव्ट साइड है लाव्ट साइड आपको पूरी रोह उल्टी पुननी है पाँ हमारे निखान भी देख बनाई निकालेंगे उसके बाद 2 रोज में प्लेंग बुननी है देखे हमारे बैक रूपी कमपशुट होगा इस तरह की यह देखूल ठीज़ेगे देखे हम अफश sustain है, हमें लिभी दर सक मादाई निकालि हम बत श्यूंके खान, shine ठीक है अब आपको क्या करना देखिया आपको एक दू अपै पर बुणाले निकाली को र 2025 में अब आपको बीच सिधम 3 तीप बीचों报ंगर इस तीपष सब्सेबी को अरुसर दालना है तो आपको रहें एक को Cr tomorrow frames 3 सीथय बुनेंगे, यह छौध़े नंबर पर आपको बुनाई डालनी है, यह देखिए ठीछी जो 3 आपके बीच में पर सब बीच वालेमार दालना, देखिए पोनाई ऌज पाफे लिए से ही यह है आपकी तो सेम यह देखिए यह दो आठ भार आपको डालना है तीन चार पांच छे साथ और यह आठ फ्रेंड्स आप इन्हें थोड़ा सा डीला करना क्योंकि फिर यह फंदा जब आप यह आठ का एक करोगे तो फिर थोड़ा सा डफ हो जाएगा आपके लिए इसलिए फंदे आप निकालते इस थोड़ा सा डीला निकाली है तो इसलिए आप इनको बुन पाएंगे फिर यह दिखे इस तरीके से हो गए यह आठ फंदे हो गए देखे फिर इस तरीके जाया लगा है यह दिखे ऐसे और इसके बाद यहां से निकलना देखे इसलिक जाएगा अगर थोड़ा डीला करेंगे तो इसी तरीके से आपको बस यह दिखे जी बुनाई है बस जगे चेंज करनी वह आपको दिख जाएगा यह दिखे तीन ठीक है तीन तीन का गया पर फिर यह चौतिन अवर पर डालेंगे इस तरीके से एक दो तीन चार पांच छे साथ यह आठ ठीक है आठ हो गए अब यह आठ को आपको और राइट वली सलाई में लेना है सब को साथ यह देखिए यह हो गया ऐसे और इस तरीके से बैक साइड को आपको इस धागे को ऐसे घुमा के यहां से निकालना है इस तरीके से यह देखिए देखिए ऐसे आपको यह पूरी रोह कप्टेट करना है तीन तीन की गयप के बार चौत्य वाले फंदे पर आपको यह निकाल देखिए फ्रेंड्स हमारी ये बैक रूह भी कंप्लीट होगी और ये देखिए बुनाई इस तरीकी की बनके रेडी हुई है ये देखिए बहुत ही ज्यादा सुन्दर बुनाई है इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पर अपने अप्लाई कर सकते हैं आप इसके बाद आपको तो रोज का गाप करना है उसके बाद आपको ये बुनाई डालनी है देखिए बहुत ज्यादा सुन्दर बुनाई है अगर आप इसे थोड़ा दूरी पर डालना चाहते तो आप पाच की गाप भी रख सकते हैं बीच में ये देखिए इससे आप लेडी स्वेटर जैन स्व सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना न भोले ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें थैंक यू